Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेटेड वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही प्यारी सी अपडेट है, वो आप सभी के साथ लेकर आ चुका हूँ। यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपके यहाँ पर रिलीज कर दी गई है। यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ द डिफेंस की तरफ से आपको यहाँ पर जो स्टाफ नर्स की पोस्ट है या नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे और आप किस प्रकार से इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं, वो सारी अपडेट आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेंगी। यहाँ पर देख लीजिएगा, government of the India ministry of the defence की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको प्रोवाइड की गई है। ठीक है, इसमें देख लीजिएगा एम्प्लॉयमेंट जो नोटिस है वो यहाँ पर रिलीज हो चुका है। फ़ोन नंबर आपको यहाँ पर दिए गए हैं, अगर आप कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा आपकी अपॉइंटमेंट है यानी कि पोस्ट का नाम दिया गया है, क्वालिफिकेशन दी गई है, आप आपको आपकी ये जो प्रोसेस है वो दी गई है। इस वैकेंसी से रिलेटेड आपको इस वीडियो के अंदर कम्प्लीटली प्रोसेस है वो आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले ऑफिसर इंचार्ज की जो वैकेंसी है वो आपकी यहाँ पर रहने वाली है। ऑफिसर इंचार्ज की वैकेंसीज के लिए यहाँ पर देख लीजिएगा ग्रेजुएशन जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे और मिनिमम आपको फाइव ईयर का जो वर्क एक्सपीरियंस है वो आपको यहाँ पर होना चाहिए। तो आप ऑफिसर इंचार्ज की पोस्ट के लिए क्या रहेंगे, यहाँ पर आप एलिजिबल्स रहेंगे। पिचहत्तर हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपको सैलरी प्रोवाइड करवाई जाएगी। उसके बाद में देख लीजिएगा नर्सिंग असिस्टेंट या फिर जो स्टाफ नर्स की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इस पोस्ट के लिए यहाँ पर आपको दिया गया है जीएनएम कैंडिडेट यानी कि जिन जिनके पास जीएनएम डिप्लोमा है या फिर नर्सिंग असिस्टेंट कोर्स कर रखा है, आर्म फोर्स कर रखा है या फिर BSc nursing, post BSc nursing, वो सभी कैंडिडेट क्या रहेंगे इस वैकेंसीज के लिए यहाँ पर आप एलिजिबल्स रहेंगे। ठीक है, उसके बाद में फीमेल अटेंडेंट की आपको जो पोस्ट है वो दी गई है, यानी कि जिसमें लिटरेट होना जरूरी है और साथ में आपको सिविल या आर्मी के अंदर फाइव ईयर का अगर हेल्थ इंस्टीट्यूट के अंदर अगर आपने कहीं कार्य किया है फीमेल अटेंडेंट के लिए, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप लगा सकते हैं। बाकी आपको मैं बता दूं यहाँ पर आपको नर्सिंग असिस्टेंट की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है, यानी कि नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट के ऊपर आपको यहाँ पर या फिर इस आर्मी के अंदर आपको स्टाफ नर्स को नर्सिंग असिस्टेंट के नाम से यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है। अब बात करें यहाँ पर एलिजिबल्स, मैंने आपको बता दिया कि जो जीएनएम कैंडिडेट है वो भी एलिजिबल्स रहेंगे इस पोस्ट के लिए, बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे, post BSc nursing candidate eligibles रहेंगे। और अगर इंटरेस्टिंग है और एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट अगर आप इस वैकेंसीज को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशंस दी गई हैं, उनके बारे में भी आपको जानकारी प्रोवाइड करवाने वाला हूँ कि क्या इनकी टर्म एंड कंडीशंस रहने वाली हैं। देख लीजिएगा, for the term and conditions applications form के बारे में सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करना होगा और जो ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी W W dot E C H dot G O V dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई है। एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही देखने को मिलेंगे। ये ऑफलाइन प्रोसेस आपके रहने वाली है। ये चीज़ मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि एप्लीकेशन का जो फॉर्म है वो आपका ऑफलाइन तरीके से यहाँ पर जमा कराना होगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, लास्ट डेट के बारे में देख लेते हैं और एप्लीकेशंस का फॉर्मेट के बारे में देख लेते हैं। तो applications format along with the self attested photocopies of the support education qualification work experience character certificate PAN card Aadhaar card fitness, ये सारी चीज़ लगाकर आपको सबमिट करना है। कहाँ पर? ECHS cell Palampur के अंदर आपको क्या करना होगा, सबमिट करना होगा। यानी कि जो ECHS cell का जो ऑफिस है, आपको मैं बता दूं ECHS का जो पाल, ECHS Palampur के अंदर जो ऑफिस है वहाँ पर आपको जमा कराना होगा। इसका जो फॉर्मेट है वो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिलेगा, या फिर आप Whatshap group Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, वहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इसकी लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँ तो 24 अक्टूबर यानी कि 24 अक्टूबर तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को आप भर सकते हैं। 24 अक्टूबर के बाद में आप इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स नहीं रहेंगे। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट हैं, जो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई करना चाहते हैं, वो आप 24 अक्टूबर तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इंटरव्यू की डेट के बारे में भी आपको बता देता हूँ कि इस वैकेंसी का जो इंटरव्यू है वो आपका कब रहने वाला है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, इंटरव्यू आपका रहेगा हेडक्वार्टर ECHS Palampur के अंदर ही रहेगा। आपको 10 AM पर पहुंचना है। 26 अक्टूबर को आपका क्या रहेगा, यहाँ पर इंटरव्यू देखने को मिलेगा। टाइम आपको बता देता हूँ, 10:30 AM से लेकर 2 PM के बीच में आपकी वहाँ पर इंटरव्यू है वो आपका लिया जाएगा। तो आप टाइम से वहाँ पर पहुँच जाएं। साथ में आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेके आने हैं वो देख लीजिएगा। तो आपने जो भी नर्सिंग के अंदर, चाहे आपने GNM किया हो, चाहे आपने BSc किया हो, चाहे आपने पोस्ट BSc किया हो, उसकी कम्प्लीटली मार्कशीट चाहिएगी, ओरिजिनल मार्कशीट, उसका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिएगा, उसका प्रोविजनल सर्टिफिकेट चाहिएगा। साथ में आपको टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिएगी। टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट के बाद में आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड की फोटोकॉपी आप जरूर से लेके जाना, और साथ में आपको ओरिजिनल भी लेके जाने हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ आपको इंटरव्यू के टाइम पर आपकी देखी जाएंगी, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आपका क्या रहेगा, यहाँ पर आपको इंटरव्यू देने आपको जाना है। ध्यान रखना 24 अक्टूबर से पहले पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और उसके बाद में 26 अक्टूबर को आपका जो इंटरव्यू है वो आपका यहाँ पर रहेगा। तो आपको इंटरव्यू के लिए यहाँ पर जाना होगा। तो ये आपके लिए क्या थी, मिनिस्ट्री ऑफ द डिफेंस यानी कि आर्मी की तरफ से अगर मैं बात करूँ, आर्मी की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी थी वो आपकी यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई है और बहुत ही शानदार भर्ती है। Ministry of the central government की भर्ती है, आपको हर चीज़ का यहाँ पर लाभ रहेगा। तो अगर जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है, जो भी आप इस वैकेंसीज को अप्लाई करना चाहते हैं, वो आप इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी डाउट है या आप कोई चीज़ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दीजिएगा, आप सभी के कमेंट का जवाब दूंगा, आपके डाउट यहाँ पर क्लियर करूंगा। बाकी आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल चुकी है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी, तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, जिससे आप सभी के पास ऐसे ही अपडेटेड वीडियो टाइम से आती रहेंगी। और वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना होगा, शेयर करना होगा, यानी कि अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और सभी को आपको वीडियो को फैला देना है। साथ में मैं आपको बता दूं, ऐसे ही आप सपोर्ट बनाए रखें जिस प्रकार से बनाए रख रहे हो। आपके लिए रेगुलरली ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी नर्सिंग की अपडेट है, सभी नर्सिंग की अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से रेगुलरली मिलती रहेंगी। डेली आपको अपडेट यहाँ पर प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव आपको अच्छी लगी, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को शेयर करना है। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल।